नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में रिटायर्ड शिक्षकों की 1611 पदों पर होगी नियुक्ति। शराब तस्करों को रोकने के लिए उत्पाद विभाग लेकर आया Shantanu. शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए Dress code हुआ लागू। शिशु मृत्यु दर में कमी लाने हेतु स्वास्थ्य कर्मियों को मिलेंगे ये विशेष प्रशिक्षण। ms dhoni के जन्मदिन पर इन लोगों ने दी बधाई। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में रिटायर्ड शिक्षकों की 1611 पदों पर होगी नियुक्ति। शिक्षा विभाग के उच्च स्तरीय समिति में यह निर्णय लिया गया है कि नीतीश सरकार के द्वारा Bihar के रिटायर्ड शिक्षकों को बीस हजार रुपए मासिक मानदेय पर राज्य के पाँच सौ सैंतीस प्रखंड अथवा शहरी संसाधन केंद्रों के लिए प्रखंड साधन सेवी के एक हजार छह सौ ग्यारह पदों पर नियुक्त किए जाएंगे। बता दें कि इसके लिए Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा आदेश भी जारी कर दिया गया है, जिसके तहत सभी प्रखंडों में तीन तीन प्रखंड साधन सेवी की नियुक्ति की जाएगी। इसके लिए सेवानिवृत्त शिक्षकों के प्रखंडवार पैनल निर्माण के लिए जिला स्तर से विज्ञप्ति भी जारी किया जाएगा। वहीं सेवानिवृत्त शिक्षकों को 22 july तक प्रखंड कार्यालय पर आवेदन करना होगा, जिसके बाद इन आवेदनों को प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा जिला शिक्षा पदाधिकारी की अध्यक्षता में 15 july तक गठित चयन समिति को सौंप दिया जाएगा। इस आवेदन का प्रारूप Bihar शिक्षा परियोजना परिषद की website W W W dot B E P C S S A dot in पर देख सकते हैं। Shaheed peer ali की शहादत दिवस पर CM Nitish ने की श्रद्धांजलि अर्पित। आज यानी कि 7 july को महान स्वतंत्रता सेनानी Shaheed peer ali की शहादत दिवस है। ऐसे में आज Bihar सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा पोस्ट शेयर कर उनके शहादत दिवस पर उन्हें सत सत नमन किया गया है। वहीं वहीं Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी आज Shaheed peer ali के शहादत दिवस पर पटना के गांधी मैदान स्थित Shaheed peer ali पार्क के पास आयोजित राजकीय समारोह में उनके चित्र पर माल्यार्पण कर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की गई। बता दें कि उन्हें आज के दिन ही वर्ष अठारह सौ सत्तावन में सरेआम फांसी पर लटका दिया गया था। वहीं जिस स्थान पर उन्हें फांसी दी गई थी उस स्थान पर Bihar सरकार के द्वारा Shaheed peer ali खान पार्क बनवाकर उनके साहस और अदम्य शक्ति को अमरत्व प्रदान किया गया। शराब तस्करों को रोकने के लिए उत्पाद विभाग लेकर आया Shantanu. Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी होने के बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। ऐसे में शराब तस्करों पर पाबंदी लगाने के लिए Bihar सरकार के उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के द्वारा Shantanu लाया गया है, जो ऑटोमेटिक पिस्टल रूपी की तरह है। बता दें कि इस बात की जानकारी विभाग के द्वारा दी गई है। मालूम हो कि दी गई जानकारी के अनुसार विभाग के सहायक अवर निरीक्षक से लेकर संयुक्त आयुक्त स्तर के अधिकारियों को ऑटोमेटिक पिस्टल उपलब्ध कराया गया है और इन्हें इन पिस्टल को चलाने के लिए समुचित प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। बता दें कि पदाधिकारियों को दिया जा रहा है यह प्रशिक्षण का खर्च विभाग के द्वारा उठाया जा रहा है।
शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए Dress code हुआ लागू। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए Dress code लागू किया गया है, जिसके तहत प्रशिक्षण के दौरान पुरुष शिक्षकों को फॉर्मल पैंट और महिला शिक्षकों को सलवार कमीज या साड़ी पहननी होगी। वहीं पीटी में ट्रैक सूट और स्पोर्ट्स शूज पहनना अनिवार्य होगा। मालूम हो कि आदेश शिक्षा विभाग के निदेशक सुबोध कुमार चौधरी की तरफ से जारी की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में हाई स्कूल और प्लस टू के शिक्षकों का प्रशिक्षण Bihar की राजधानी पटना और गया में चल रहा है। मालूम हो कि इससे पहले विभाग की ओर से विभाग में काम करने वाले पदाधिकारी और कर्मचारी के लिए Dress code लागू किया गया था, जिसके तहत जींस पैंट और टी शर्ट में ऑफिस आने पर रोक लगा दी गई थी और फॉर्मल ड्रेस में कार्यालय आने का निर्देश दिया गया था। Lokparv Madhushravani आज से चौवालीस दिन सुहागने रखेंगी व्रत। आज यानी कि 7 july से नाग देवता के पूजन के साथ Bihar के मिथिलांचल के नवविवाहित महिलाओं का प्रसिद्ध Madhushravani पर्व की शुरुआत हो गई है। ऐसे में बीते दिन व्रती महिलाओं के द्वारा फूल लोढ़ी की शुरुआत कर दी गई है और आज यानी कि शुक्रवार की सुबह व्रती महिलाएं नहा धोकर ससुराल से आए रंग बिरंगे कपड़े और आभूषण पहनकर नाग देवता की पूजा अर्चना की गई। बता दें कि इस पर्व में मुख्य रूप से गौरी और भगवान शिव की पूजा की जाती है। नवविवाहित महिलाएं इस व्रत के दौरान आड़वा भोजन ग्रहण कर पूजन आरंभ करती हैं। यह व्रत नवविवाहित बड़े ही धूमधाम से करती हैं। पति के लंबी उम्र के लिए किए जाने वाले यह व्रत धैर्य और त्याग का प्रतीक है। Madhushravani को पुरुषोत्तम मास के नाम से भी जाना जाता है। मलमास के दौरान नवविवाहिताएं व्रत के दौरान सेंधा नमक का उपयोग कर सकती हैं। बता दें कि इस पर्व में पुरोहित का किरदार महिलाओं के द्वारा निभाया जाता है। शिशु मृत्यु दर में कमी लाने हेतु स्वास्थ्य कर्मियों को मिलेंगे ये विशेष प्रशिक्षण। राज्य में स्वास्थ्य कर्मियों के लिए नवजात शिशु मृत्यु दर में कमी लाने को लेकर एक विशेष प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन होगा, जहां 102 ट्रेनिंग सेशन की मदद से 3000 से भी अधिक चिकित्सकों, स्टाफ नर्स और एएनएम के क्षमता वर्धन इस नवजात शिशु सुरक्षा कार्यक्रम के तहत किया जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार यह प्रशिक्षण कार्यक्रम इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक पाठ संस्था और राज्य स्वास्थ्य समिति के साझा सहयोग के साथ आयोजित की जाएगी। बताते चले कि नवजात शिशु सुरक्षा कार्यक्रम के तहत आयोजित होने वाले इस प्रशिक्षण कार्यक्रम का उद्घाटन स्वास्थ्य सचिव सह राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक संजय कुमार सिंह द्वारा किया गया। Bihar में महंगाई ने बिगाड़ा किचन का बजट। Bihar में खाने में रोजमर्रा के तौर पर इस्तेमाल किए जाने वाले वस्तुओं के दामों में हुई बढ़ोतरी से किचन का बजट बिगड़ गया है। दरअसल पिछले एक माह में जीरे की कीमत में तीन सौ रुपए की तेजी आ गई है। वहीं अरहर दाल की कीमत तीस रुपए बढ़कर अब एक सौ पचास प्रति किलो हो गई है। इसके अलावा लहसुन की कीमत में एक माह में साठ रुपए प्रति किलो तक की तेजी आ चुकी है। बता दें कि आज की तारीख में लहसुन एक सौ चालीस रुपए प्रति किलो बिक रहा है। इसके अलावा चावल की कीमत में भी दस फीसदी तक का इजाफा हुआ है। वहीं अगर हम बात करें ड्राई फ्रूट्स के दामों की, तो पिछले साल की तुलना में इस साल काजू की कीमत में सौ रुपए, किशमिश में पचहत्तर रुपए, मखाना में सौ रुपए और छुहारे की कीमत में पचास रुपए का इजाफा हो गया है। लेकिन इन सब के बीच राहत वाली बात यह है कि इस बार सिंघाड़े का आटा, कुट्टू का आटा और साबूदाना की कीमत में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है।
truck पर लोड एक करोड़ की विदेशी शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन शराब तस्करों पर नकेल कसने के लिए उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला Bihar की राजधानी पटना का है, जहाँ पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर पटना सिटी के फतुहा थाना क्षेत्र के सुपनचक गाँव में छापेमारी करते हुए एक कंटेनर और एक truck से भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद किया गया है और साथ ही कंटेनर और truck चालक को भी गिरफ्तार कर लिया गया है, जिससे पूछताछ की जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार जब्त किया गया शराब की कीमत एक करोड़ रुपए से ज्यादा की बताई जा रही है। वहीं यह शराब तस्करी गुजरात और पश्चिम बंगाल से की जा रही थी। पटना के सड़कों पर sonu sood ने बनाया litti और कहा ये। बॉलीवुड के एक्टर sonu sood एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए Bihar की राजधानी पटना पहुंचे थे, जहां उन्होंने पटना की सड़कों पर litti चोखा भी बनाया। बता दें कि इस बात की जानकारी sonu sood के द्वारा अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किए गए एक रील से मिली है, जिसमें वे पुरानी litti की दुकान नाम के स्टॉल पर दुकान मालिक के साथ litti चोखा बनाते नजर आ रहे हैं। वह इस रील में sonu sood उस दुकानदार के मालिक से बात करते भी नजर आ रहे हैं। इस दौरान वह दुकानदार से उनका हाल चाल पूछते हैं। उसके साथ ही वह यह भी पूछते हैं कि उनके घर में कौन कौन रहता, और फिर इसके बाद sonu sood litti चोखा बनाने में लग जाते हैं। वहीं इस दौरान sonu sood दुकानदार, जिसका नाम मोती है, उससे हंसते हुए बोलते हैं कि अगर वह litti चोखा बनाने लगे तो उनकी दुकान ज्यादा बढ़िया चलेगी। वह पूछते हैं कि क्या वह उनके बाजू में अपनी दुकान खोल ले, क्या वह उनसे कंपटीशन करेंगे। इस पर मोती हंसकर हाँ बोल देता है। इसके साथ ही वह इस दौरान litti चोखा परोसते भी नजर आते हैं और दुकानदार को भी litti खिलाते हैं। वह मोती से पूछते हैं कि उनकी कितनी litti बिक जाती है, जिस पर मोती कहता है कि अभी थोड़े कम बिक रहे हैं, जिस पर sonu sood कहते हैं कि आज मैं तुम्हारे ज्यादा प्लेट बिकवा देता हूँ। अब एक ही बैनर तले आंदोलन करेंगे सभी शिक्षक संघ। इन दिनों Bihar में शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा नई शिक्षक नियुक्ति नियमावली को लेकर Bihar सरकार के खिलाफ अपनी नाराजगी दिखाते हुए लगातार विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। बता दें कि इसी कड़ी में Bihar के सभी प्राथमिक शिक्षकों के शिक्षक संघों के साथ हुई बैठक में अब यह निर्णय लिया गया है कि अब आगे की लड़ाई मिलकर एक ही बैनर तले Bihar राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ के नेतृत्व में पूर्व में बनी Bihar राज्य शिक्षक संघर्ष समन्वय समिति के तले लड़ी जाएगी। ऐसे में अब इस आंदोलन के तीसरे चरण में ग्यारह व बारह july को संघों के संयुक्त तत्वावधान में Bihar राज्य शिक्षक संघर्ष समन्वय समिति के बैनर तले राज्य के सभी विधायकों के यहाँ घेरा डालो डेरा डालो कार्यक्रम किया जाएगा। इसके साथ ही विधानसभा में संघ के नेता व कार्यकर्ता अपने अपने विधायकों को घेरकर शिक्षकों का पक्ष रखने का ज्ञापन देंगे। जहरीली शराब से मौत पर मुआवजा देने की प्रक्रिया जल्द होगी शुरू। Bihar में जहरीली शराब के पीने से होने वाली मौत को लेकर Bihar सरकार की ओर से चार चार लाख रुपए अनुग्रह अनुदान देने की प्रक्रिया जल्द ही शुरू की जाएगी।
बता दें कि उन्हें यह राशि मुख्यमंत्री राहत कोष से दी जाएगी। मालूम हो कि जिन लोगों को यह अनुग्रह अनुदान की राशि दी जाएगी उनमें Bihar के पूर्वी चंपारण जिले के 26 और नालंदा जिले के 6 लोग शामिल हैं। बता दें कि इस संबंध में मुख्यमंत्री सचिवालय को संबंधित जिलाधिकारी की अनुशंसा पर मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग के द्वारा जानकारी दे दी गई है। वहीं जैसे ही प्रक्रिया पूरी होती है जिलाधिकारी के माध्यम से मृतक के परिवारों को राशि उपलब्ध करवा दी जाएगी। मालूम हो कि ऐसा पहली बार होगा जब मुख्यमंत्री के निर्देश पर शराब पीकर मरने वालों के परिवारों को राशि दी जाएगी। बता दें कि ऐसी उम्मीद की जा रही है कि मृतकों के आश्रितों को यह राशि इसी हफ्ते में मिल सकती है। Bihar की राजधानी में इस दिन से बंद होगी डीजल बसों का परिचालन। बढ़ते वायु प्रदूषण को देखते हुए सीएनजी बसों के परिचालन को बढ़ावा देने के लिए Bihar स्वच्छ ईंधन सिटी चलाई योजना के तहत डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह की अध्यक्षता में बैठक कर पैंसठ लाभुकों में से अड़तीस लाभुकों का चयन किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar की राजधानी पटना के पटना नगर निगम तथा दानापुर, खगौल व फुलवारी शरीफ नगर परिषद क्षेत्र की सीमा में डीजल से चलने वाली बसों पर तीस सितंबर दो हज़ार तेईस की रात्रि से पूरी तरह से प्रतिबंध लग जाएगा। ऐसे में कोई भी वाहन मालिक जो डीजल बस का परिचालन करते पकड़े जाते हैं उन पर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। मालूम हो कि चयनित किए गए अड़तीस लाभुकों के द्वारा बस खरीदने पर एक्सो शोरूम में तीस प्रतिशत या साढ़े सात लाख रुपए का अनुदान दिया जाएगा। हालांकि इन लाभुकों को अनुदान पाने के लिए निर्धारित किए गए शर्तों का पालन करना होगा। कृषि ऋण को लेकर कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत का बयान। कृषि भवन मीठापुर में राज्य स्तरीय बैंकर समिति की कृषि एवं उससे संबद्ध विषयों को उप समिति एक तथा पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग की उप समिति दो के साथ बैठक आयोजित की गई, जिसमें कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत के द्वारा किसानों को मिलने वाले कृषि ऋण को लेकर कहा गया कि वह कृषि ऋण से अभी तक की प्रगति से संतोषजनक नहीं है। उन्होंने कहा कि कृषि ऋण सभी योग्य किसानों को दी जाए। कई किसान इस लोन के लिए बैंकों में आवेदन करते हैं, लेकिन बिना किसी उचित कारण के उनके आवेदन को अस्वीकृत कर दिया जाता है। इसलिए सभी बैंक अधिक से अधिक किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड उपलब्ध करवाएं। उसके बाद किसानों से लगातार संपर्क करते हुए उन्हें राशि समय पर वापस करने के लिए प्रोत्साहित भी करें। उन्होंने कहा कि आवेदन प्रपत्र हिंदी में ऐसा हो कि किसानों को उसे भरने में किसी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े। ms dhoni के जन्मदिन पर इन लोगों ने दी बधाई। आज यानी कि 7 july को भारतीय टीम के सबसे सफल कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का बयालीसवां जन्मदिन है। ऐसे में उनके जन्मदिन को लेकर उनके फैंस के बीच काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। बता दें कि उनके जन्मदिन को लेकर फैंस की ओर से पहले से ही तैयारियां शुरू कर दी गई थी। इसी कड़ी में फैंस के द्वारा हैदराबाद में धोनी का काफी लंबा कटआउट लगाया गया है, जो कि बावन फीट लंबा है। वहीं आज उनके जन्मदिन को लेकर केरल के सीएम समेत कई लोगों के द्वारा बधाई दी गई, जिसमें Hardik Pandya, Jio cinema, Royal Challengers Bangalore, BCCI अध्यक्ष सीएसके सुरेश रैना समेत कई नाम शामिल है। हार्दिक पांड्या ने अपनी और धोनी की तस्वीर को शेयर करते हुए हैप्पी बर्थडे my favourite लिखा। वहीं जियो सिनेमा ने धोनी की तस्वीर के साथ लिखा कि 7 july उन्नीस को एक सुपरस्टार पैदा हुआ था। आरसीबी ने कहा कि मास्टरमाइंड कैप्टन कूल को बधाई देने में हमारे साथ शामिल हो। बीसीसीआई अध्यक्ष ने कहा कि टीम इंडिया के सबसे सफल कप्तान को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका करिश्मा, नेतृत्व और असाधारण कौशल दुनिया भर में लाखों लोगों को प्रेरित करते रहेंगे। भारतीय क्रिकेट में आपके अद्वितीय योगदान के लिए धन्यवाद। सुरेश रैना ने धोनी को उनके बयालीसवें जन्मदिन पर बधाई देते हुए एक खास वीडियो शेयर किया है। उन्होंने लिखा, मेरे बड़े भाई धोनी को जन्मदिन की बधाई। बाढ़ प्रभावित परिवारों के लिए सहायता राशि बढ़ी। Bihar सरकार के द्वारा राज्य में बाढ़ से प्रभावित परिवारों को दिए जाने वाले सहायता राशि में बढ़ोतरी कर दी गई है। बता दें कि प्रति परिवार छह हजार की जगह सात हजार रुपए दिए जाएंगे। तो वहीं राहत शिविर में रहने वाले लोगों को मुख्यमंत्री राहत कोष से कपड़ा और लोटा थाली के लिए मिलने वाले राशि को छह सौ से बढ़ाकर एक हजार कर दिए गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बारे में आपदा प्रबंधन विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा राज्य के सभी प्रमंडलीय आयुक्त और जिलाधिकारियों को पत्र भेजकर आदेश जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि जारी किए गए पत्र में लिखा गया है कि प्राकृतिक आपदा से प्रभावित परिवारों के लिए राज्य आपदा रिस्पांस कोष में सहायता राशि का पुनर्निर्धारण किया गया है, जो कि एक जुलाई से लागू हो चुका है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, रंजीत कुमार झा, नुनू गोलू कुमार, मृत्युंजय कुमार, रूबिता कुमारी, कमलेश शर्मा, रोशनी खातून, गौरी शंकर मिश्रा, राजकिशोर, कामेश्वर पीडी सिंह, रविशंकर, शंकर मुखिया, कन्हैया कुमार, रवि कुमार राम, अर्जुन राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Bihar में सब्जियों की बढ़ी हुई कीमत ने आपके पॉकेट पर कितना असर डाला है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।